नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं अंशिता श्रीवास्तव। इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आइए देखते हैं सुर्खियां। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता बीके हरिप्रसाद का बीजेपी पर गंभीर आरोप, किया दावा राज्य में ढाई हजार करोड़ में बिक रहा है सीएम पद, जल्दी ही सीएम पद से हटाए जाएंगे बसवराज बोम्मई। लखीमपुर खीरी में खत्म हुआ किसानों का 75 घंटे का धरना, राकेश टिकैत बोले धरना खत्म हुआ है, आंदोलन नहीं। 6 दिसंबर को दिल्ली में संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक। कांग्रेस का मोदी सरकार, आरबीआई और बीजेपी पर हमला, कहा बीजेपी बनी बेचे जाओ पार्टी, आरबीआई को बनाया reverse bank of India. Nitish सरकार में मंत्री बनाए जाने पर उपेंद्र कुशवाहा ने दी सफाई, कहा नाराज नहीं हूं, मंत्री पद नहीं विचारधारा महत्वपूर्ण, मैंने हमेशा पद छोड़ा है, इसके पीछे भागा नहीं हूं। तो ये थी सुर्खियां। आइए अब बढ़ते हैं आगे। आज की सबसे बड़ी खबर जुड़ी है दिल्ली की राजनीति से, जहां आम आदमी पार्टी बुरी तरह से फंसी हुई दिख रही है। Manish Sisodia के घर बीते दिन करीब 14 घंटे तक छानबीन हुई। सीबीआई ने सिसोदिया का मोबाइल और लैपटॉप जब्त कर लिया, जिसके बाद सिसोदिया ने बड़ा दावा किया है। सिसोदिया के घर हुई इस छापेमारी ने कांग्रेस और बीजेपी को मौका दे दिया है। दोनों ही दलों ने केजरीवाल सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। इस खबर पर करेंगे विस्तार से चर्चा, साथ ही बताएंगे कि सीबीआई की कार्रवाई का समर्थन कांग्रेस ने क्यों किया, पार्टी क्यों दावा कर रही है कि ये कार्रवाई पहले ही हो जानी चाहिए थी। दूसरी ओर सीबीआई पर सवाल भी उठ रहे हैं, उस पर सरकार के इशारे पर काम करने के आरोप लग रहे हैं। क्यों, इसे जानेंगे हम इस बुलेटिन में। साथ ही जानेंगे झारखंड में ऑपरेशन लोटस को एक बार फिर नाकाम करने के लिए कांग्रेस और झामुमो क्या कर रही है तैयारी, और बात करेंगे rahul gandhi के सपने की। साथ ही डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने अपने मंत्रियों को क्या दिए आदेश, इस पर भी करेंगे बात। इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों से हम आपको करवाएंगे रूबरू। तो बढ़ते हैं आगे आज की सबसे बड़ी खबर की तरफ। तो दोस्तों, दिल्ली की सियासत में इस वक्त तूफान आया हुआ है और केजरीवाल सरकार घिरी हुई है। शराब नीति पर घिरे सिसोदिया ने आज बड़ा बयान दिया। उन्होंने दावा किया कि जल्द ही उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। ऐसा ही दावा एक महीने पहले सीएम अरविंद केजरीवाल ने भी किया था। उन्होंने कहा था कि अगस्त में सिसोदिया गिरफ्तार होंगे। सिसोदिया की गिरफ्तारी की बातें कांग्रेस भी कर रही है और बीजेपी भी। तो आखिर क्यों मुश्किल में फंसते जा रहे हैं सिसोदिया, देखिए रिपोर्ट। दिल्ली सरकार के मंत्री सत्येंद्र जैन पहले से ही जेल में हैं और जल्दी ही डिप्टी सीएम Manish Sisodia भी जेल पहुंच सकते हैं और इसका दावा खुद सिसोदिया ने ही किया है। शुक्रवार को सिसोदिया के आवास सहित करीब 21 जगह सीबीआई ने छापेमारी की थी। दावा किया जा रहा है कि सीबीआई के हाथ अहम सबूत लगे हैं। दूसरी तरफ आपने इन दावों को खारिज किया है।
इन सबके बीच Manish Sisodia ने चौंकाने वाला खुलासा किया है। सिसोदिया ने कहा कि सीबीआई के अधिकारी अचानक मेहमान बनकर मेरे घर आ गए थे, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिला तो वो मेरा मोबाइल ही ले गए। अब दो चार दिन में मुझे गिरफ्तार भी किया जाएगा और वो भी ऐसे मामले में जिसमें कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। सिसोदिया ने दावा किया कि दिल्ली सरकार की नई शराब नीति शानदार थी, जिससे दिल्ली सरकार को हर साल दस हजार करोड़ रुपए का राजस्व मिलता। सिसोदिया के दावे पर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने पलटवार किया है। ठाकुर ने कहा कि अगर शराब नीति शानदार थी तो फिर इसे वापस क्यों लिया गया। उन्होंने केजरीवाल सरकार को रेवड़ी और बेबड़ी सरकार बताते हुए कहा कि आपकी हालत ऐसी थी कि अगर चोर को दाढ़ी में तिनका दिखा तो उसने बचने के लिए दाढ़ी ही मुंडवा ली। बिल्कुल इसी तरह Manish Sisodia और अरविंद केजरीवाल को जब शराब नीति में भ्रष्टाचार सामने आया तो शराब नीति वापस ले ली। आप सीबीआई पर आरोप लगा रही है, लेकिन इस बात का जवाब नहीं दे रही कि ब्लैक लिस्टेड कंपनियों को ठेका किसके कहने पर दिया गया। आपको घेरने में कांग्रेस भी पीछे नहीं है। कांग्रेस ने आज सिसोदिया के आवास पर प्रदर्शन किया और उनकी बर्खास्तगी की मांग की। आप नेता अलका लांबा ने Manish Sisodia के कट्टर ईमानदार सरकार पर तंज कसते हुए आप सरकार को कट्टर बेईमान सरकार बताया है। शराब घोटाले में सीबीआई की जांच तो चल ही रही है, लेकिन अब इसमें ईडी की भी एंट्री होती दिख रही है। Manish Sisodia पर जिन तीन धाराओं में केस दर्ज है, उनमें दो धाराएं prevention of money laundering act के तहत आती हैं। ईडी के पूर्व डिप्टी डायरेक्टर सत्येंद्र सिंह का दावा है कि इस केस में अगले एक दो दिन में ईडी की एंट्री हो सकती है। आपके दावों में कितनी सच्चाई है ये तो जल्द सामने आ ही जाएगा, लेकिन इस पूरे मामले ने बीजेपी और कांग्रेस को केजरीवाल सरकार को घेरने का मौका दे दिया है और ये दोनों मिलकर सरकार की धज्जियां उड़ा रहे हैं। सीबीआई की कार्रवाई को कांग्रेस सही ठहरा रही है, लेकिन सीबीआई पर कई आरोप भी लग रहे हैं। उस पर भगवा दल का समर्थन करने का आरोप लग रहा है। आम आदमी पार्टी इन दिनों बीजेपी और कांग्रेस के निशाने पर है और दोनों ही दल दिल्ली की आप सरकार की जमकर धज्जियां उड़ा रहे हैं। कारण है शराब नीति को लेकर Manish Sisodia के घर पड़ी सीबीआई की छापेमारी। इस मामले में विपक्ष को भी आपका साथ मिलते नहीं दिख रहा है, जबकि विपक्ष का लगभग हर दल केंद्रीय जांच एजेंसियों के रडार पर है। इसी बीच राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल ने सीबीआई की कार्यप्रणाली पर बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं। वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल ने कहा है कि पिंजरे में बंद तोता सीबीआई के अब भगवा पंख लग गए हैं। 2013 में कोयला घोटाला मामले की सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को पिंजरे का तोता कहा था। साथ ही सरकार से पूछा था कि वो इस तोते को कब आजाद कर रहे हैं। सिब्बल ने इसी बयान को याद करते हुए कहा कि पिंजरे में बंद तोते को अब खोल दिया गया है और उसके पंख अब भगवा हो गए हैं। उसका मालिक जो कहता है वो तोता करता है। अब सिब्बल की तरफ से आपका ये समर्थन करना चौंकाने वाला है, क्योंकि सिब्बल ने भी साफ तौर पर केंद्रीय जांच एजेंसियों को केंद्र सरकार की कठपुतली करार दे दिया है। यानी जहां सरकार पर अभी तक सिर्फ आप ही आरोप लगा रही थी कि ये सारा मामला सिर्फ केजरीवाल की बढ़ती लोकप्रियता के चलते बनाया जा रहा है, ऐसे में सिब्बल के बयान ने आपके आरोपों को सही ठहरा दिया। कपिल सिब्बल ने जहां एक तरफ जांच एजेंसियों को इशारे पर काम करने वाला बताया, तो वहीं उन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की तारीफ भी की।
उन्होंने कहा कि अब जब अरविंद केजरीवाल का उदय हो रहा है तो ये बीजेपी को अस्थिर करने का समय है। हालांकि सिसोदिया का समर्थन करके वो एक बार फिर कांग्रेस के खिलाफ ही गए हैं। बता दें कि राज्यसभा चुनाव से पहले उन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था और समाजवादी पार्टी के समर्थन से निर्दलीय राज्यसभा उम्मीदवार बने थे। पिंजरे के तोते को उड़ने की इजाजत तो मिली है, लेकिन भगवा पंख के साथ, और उड़ान वहां तक जहां तक सरकार चाहती है। सिब्बल का दावा है जांच एजेंसी सरकार की कठपुतली बनी हुई है। हालांकि विपक्ष लगातार ये आरोप लगाता रहा है कि जहां बीजेपी फंसती है वहां जांच एजेंसियों का सहारा लेती है। वैसे बीजेपी इस वक्त झारखंड में फंस गई है, क्योंकि बीजेपी लंबे समय से झारखंड में सत्ता पलट की कोशिशों में लगी हुई है, लेकिन कांग्रेस बार-बार बीजेपी की कोशिश को नाकाम कर रही है और अब एक बार फिर कांग्रेस ने तैयारी कर ली है। झारखंड में क्या बीजेपी चलाएगी ऑपरेशन लोटस? क्या है बीजेपी का प्लान? कैसे सरकार बचाएगी कांग्रेस? ये सवाल लगातार सियासी गलियारों में उठाए जा रहे हैं। इन सवालों के बीच गठबंधन में शामिल कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा ने सरकार बचाने की कवायद तेज कर दी है। जानकारी के मुताबिक सभी विधायकों की बैठक बुलाई गई। दोनों दलों ने अपने विधायकों को रांची से दूर न जाने के निर्देश दिए हैं। कांग्रेस के एक विधायक ने बताया कि उन्हें साफ कहा गया है कि इतनी ही दूरी पर रहें कि शॉर्ट नोटिस पर तुरंत हाजिर हो सकें। कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा दोनों ही बीजेपी के साम दाम दंड भेद से वाकिफ हैं, इसीलिए उन्होंने ऑपरेशन लोटस पार्ट टू को फेल करने के लिए कमर कस ली है। पिछले महीने भी ऑपरेशन लोटस की पहली कोशिश नाकाम हो गई थी, तब कांग्रेस के तीन विधायक 48 लाख कैश के साथ पकड़े गए थे। इस घटना के बाद कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा दोनों ही अलर्ट मोड में आ गए हैं और बीजेपी को पटखनी देने की तैयारी कर ली। लेकिन अगर मौजूदा दौर को समझे तो बीजेपी को कड़ी मशक्कत करनी पड़ सकती है। झारखंड विधानसभा में फिलहाल बीजेपी के अपने 26 और दो आजसू के विधायक हैं। अगर दो निर्दलीय भी साथ आ जाएं तो बहुमत का आंकड़ा छूने के लिए 11 विधायकों की जरूरत पड़ेगी। झारखंड में इक्यासी विधायक हैं, बहुमत के लिए इकतालीस विधायकों की जरूरत पड़ेगी। ऐसे में बीजेपी की कांग्रेस और झामुमो की कमजोर कड़ियों पर नजर है, लेकिन सत्तारूढ़ गठबंधन बीजेपी को मात देने के लिए पूरी तरह तैयार है। झारखंड में कांग्रेस की सतर्कता से ऑपरेशन लोटस बार बार फेल हो रहा है और बीजेपी के हाथ बस निराशा लग रही है, क्योंकि वो झारखंड की सत्ता हथियाने का सपना सजा रही है। वैसे सपना तो rahul gandhi पूरा करना चाहते हैं, वो भी अपने पिता राजीव गांधी का। और इस बात का जिक्र आज उन्होंने अपने ट्वीट में किया और अपने पिता की जयंती पर उन्हें याद किया। क्या लिखा राहुल ने, आइए देखते हैं। देश के पूर्व प्रधानमंत्री और दिवंगत कांग्रेस नेता को आज पूरा देश याद कर रहा है, क्योंकि उन्होंने देश को एक नई उड़ान और पहचान दी थी। उनके कार्यकाल के दौरान कई अहम फैसले लिए गए थे जिनसे आज देश तरक्की कर रहा है। साथ ही उनकी नेतृत्व क्षमता ने सभी के दिलों पर एक अलग ही छाप छोड़ी है।
आज यानी 20 अगस्त को राजीव गांधी की 78वीं जयंती के मौके पर कांग्रेस सहित तमाम दूसरे दलों ने भी राजीव गांधी को याद किया, लेकिन राहुल गांधी ने अपने पिता को याद करते हुए देश के लिए एक प्रण लिया। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा, पापा आप हर पल मेरे साथ मेरे दिल में हैं। मैं हमेशा प्रयास करूंगा कि देश के लिए जो सपना आपने देखा उसे पूरा कर सकूं। राहुल गांधी ने अपने इस ट्वीट के साथ ही एक वीडियो भी साझा किया है। राहुल ने अपने ट्वीट के जरिए अपने पिता को याद तो किया, साथ ही उनके सपने को पूरा करने की बात भी की। राहुल के अलावा अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी, महासचिव priyanka gandhi ने राजीव गांधी को याद किया और वीर भूमि जाकर पूर्व प्रधानमंत्री की समाधि पर फूल अर्पित किए। इस मौके पर प्रियंका के पति रॉबर्ट वाड्रा भी मौजूद थे। कांग्रेस के तमाम नेताओं के अलावा पीएम मोदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी ट्वीट कर पूर्व पीएम को श्रद्धांजलि दी। पूर्व पीएम की 78वीं जयंती पर देश की तमाम बड़ी हस्तियों ने उन्हें याद कर श्रद्धांजलि दी, लेकिन राहुल गांधी के ट्वीट ने सभी का ध्यान अपनी तरफ खींच लिया, जिसमें साफ है कि 2024 के लिए राहुल तैयार हैं और कोई गलती नहीं करना चाहते। वैसे गलती तो बिहार के नए डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भी कोई नहीं करना चाहते और ना ही बीजेपी को कोई मौका देना चाहते हैं, और यही कारण है कि उन्होंने अपने मंत्रियों को सख्त निर्देश दे दिए हैं। बिहार में बीजेपी नेता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, बिहार में हो रहे अपराधों को गिना रहे हैं, राज्य के हालात जंगल राज जैसे बता रहे हैं। जो लोग 10 दिन पहले बीजेपी के साथ थे, पाक साफ थे, लेकिन बीजेपी से अलग हुए तो वो अब भ्रष्ट दिखने लगे हैं। सुशील मोदी से लेकर गिरिराज सिंह उन नेताओं पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं जिनके साथ 10 दिन पहले वो सरकार चला रहे थे। बीजेपी और जेडीयू में तो तकरार चल ही रही है, लेकिन इस तकरार में आरजेडी भी बीजेपी के निशाने पर बनी हुई है। लेकिन तेजस्वी यादव अब बीजेपी को कोई मौका देने को तैयार नहीं दिख रहे हैं, इसलिए उन्होंने आरजेडी कोटे से बने सभी मंत्रियों को सख्त निर्देश दे दिए हैं। तेजस्वी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट लिखते हुए कहा कि राष्ट्रीय जनता दल के मंत्री उम्र में उनसे बड़े कार्यकर्ता, शुभचिंतक, समर्थक या किसी भी अन्य व्यक्ति को पांव नहीं छूने देंगे। शिष्टाचार और अभिवादन के लिए हाथ जोड़कर प्रणाम, नमस्ते और आदाब की परंपरा को ही बढ़ावा देंगे। सभी मंत्रियों से आग्रह है कि उनका सभी के साथ सौम्य और शालीन व्यवहार हो तथा बातचीत सकारात्मक रहे। सादगी से पेश आते हुए सभी जाति धर्म के गरीब एवं जरूरतमंद लोगों को अविलंब प्राथमिकता के आधार पर मदद करें। इसके साथ ही तेजस्वी ने सभी मंत्रियों से कहा कि किसी से भेंट स्वरूप फूल, गुलदस्ता के लेन देन की जगह किताब कलम के आदान प्रदान को बढ़ावा दें। सभी मंत्री सोशल मीडिया पर अपने विभागों के कामकाज का प्रचार करते रहें। तेजस्वी के बयान से साफ है कि वो अब बीजेपी को कोई भी मौका देने को तैयार नहीं है। तेजस्वी ने अपने मंत्रियों को सख्त हिदायत दी है जिससे कोई चूक ना हो और बीजेपी को महागठबंधन सरकार को घेरने का मौका ना मिले।
इधर तेजस्वी मंत्रियों को समझा रहे हैं, उधर हरियाणा कैबिनेट में मंत्री ने ही अपनी सरकार की मुश्किलें बढ़ा दी हैं और सरकार पर भ्रष्टाचार का गंभीर आरोप लगा दिया है। तो किसने लगाया आरोप और इन आरोपों से कैसे घिरी बीजेपी, देखिए खास रिपोर्ट। हरियाणा की खट्टर सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप लंबे समय से लग रहे हैं, लेकिन सरकार हमेशा इन आरोपों से बचती आई है और अपनी खामियों पर पर्दा डालती आई है। लेकिन अब एक बार फिर सरकार भ्रष्टाचार के आरोपों से घिर गई है और इस बार ये आरोप लगाने वाला कोई और नहीं बल्कि सरकार में पंचायत और विकास मंत्री देवेंद्र बबली हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने तो जनता से अपनी ही सरकार के खिलाफ आगे आने की अपील की है। बता दें कि बबली जननायक जनता पार्टी के कोटे से खट्टर सरकार में कैबिनेट मंत्री बने हैं। ऐसे में उनके बयान ने बीजेपी में खलबली मचा दी है। जहां एक तरफ अब उनके बयान ने विपक्ष को मौका दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ जेजेपी और बीजेपी के गठबंधन टूटने की चल रही खबरों को हवा भी दे दी है। ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले दिनों जेजेपी के प्रदेश अध्यक्ष के बयान ने ऐसे संकेत दिए थे कि आगामी चुनाव में जेजेपी बीजेपी से अलग हो सकती है और अपना सीएम कैंडिडेट उतार सकती है, जिसके बाद अब जेजेपी कोटे के मंत्री की तरफ से इस तरह का बयान आना इन संभावनाओं को और भी ज्यादा मजबूत करता है कि जेजेपी अब बीजेपी से अलग होने पर विचार कर रही है। दरअसल कृषि कानून के समय से ही दोनों दलों के बीच दूरियां आ गई हैं। ऐसे में अब जेजेपी की तरफ से आ रहे ये बयान बीजेपी के लिए मुसीबत बन रहे हैं। अब बीजेपी दोनों तरफ से फंस गई है, क्योंकि एक तरफ तो जहां मंत्री ने ही भ्रष्टाचार का आरोप लगा दिया, वहीं दूसरी तरफ जेजेपी बीजेपी से अलग भी हो सकती है। और रही बात भ्रष्टाचार के आरोपों की, तो आपको बता दें कि इससे पहले रोहतक से बीजेपी सांसद अरविंद शर्मा ने मई में परशुराम जयंती पर रोहतक के पहरावर गांव में सरकार पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए थे। हालत ऐसी हो गई थी कि सरकार से जवाब देते नहीं बन रहा था। ऐसे में देखना होगा कि सरकार इस बार क्या सफाई देती है। और बुलेटिन के आखिर में बात जीएसटी की मार की। सरकार अब हर सामान को जीएसटी के दायरे में ला रही है। यहां तक कि खाने पीने और रोज की जरूरत का सामान भी इसके दायरे में आ चुका है। दूध, दही, पनीर को हाल ही में सरकार ने जीएसटी के दायरे में शामिल किया था और अब एक ऐसा फैसला किया है जिसे लेकर सरकार घिरती दिख रही है। स्कूल और कॉलेज शिक्षकों की कमी से निपटने के लिए गेस्ट टीचरों को बुलाते हैं जो छात्रों को पढ़ाते हैं। बदले में उन्हें शिक्षण संस्थान की ओर से पैसे भी दिए जाते हैं और अगर गेस्ट टीचरों की कमाई इनकम टैक्स के दायरे में आती है तो उन्हें उस कमाई पर टैक्स भी देना पड़ता है। कुछ ऐसा ही हाल कवियों का है। कविता पाठ के बदले मिलने वाले पैसों पर भी टैक्स लगता है, लेकिन अब इनकम टैक्स के साथ जीएसटी भी लगाए जाने की तैयारी हो गई है। जी हां, सरकार ने अतिथि शिक्षक, अतिथि विद्वान और दूसरे कार्यक्रमों में आने वाले लाइफस्टाइल गुरु और कवि जो सालाना 20 लाख रुपए से ज्यादा कमाते हैं, उन पर इनकम टैक्स के अलावा 18% जीएसटी भी लगाने का फैसला कर लिया है। अब तक इन पर जीएसटी नहीं लगता था। किसी अतिथि विद्वान या फिर कवि की आय 25 लाख रुपए है तो उसे इनकम टैक्स और सेस के रूप में अभी तक पांच लाख सात हजार रुपए देना पड़ता था, लेकिन अब उसे 18% के रूप में नब्बे हजार रुपए और देने होंगे, यानी कुल मिलाकर पांच लाख सत्तानवे हजार रुपए टैक्स के रूप में कट जाएगा। जीएसटी सरकार को दिए जाने वाले टैक्स पर लगेगी। सरकार ने जीएसटी में कुछ जगह राहत भी दी है। खासतौर पर टोल पर बिना फास्टैग वाले वाहन चालकों पर लगने वाली जीएसटी को हटा लिया है। फास्टैग का उपयोग न करने वाले वाहन चालकों को टोल टैक्स के अलावा अट्ठारह प्रतिशत जीएसटी भी देनी पड़ रही थी, अब ये नहीं देनी होगी। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।